हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल SRS Learning में। बच्चों, ये आपकी हिंदी की सिक्स क्लास की बेटा worksheet है, जिसमें हमारा चैप्टर जो है, पाठ जो है, अक्षरों का महत्व भाग दो चल रहा है। ठीक है बच्चों, और ये हमारी जो कार्यपत्रक है उसकी जो संख्या है वो है सिक्सटीन सोलह और जो डेट है हमारी वो है उन्नीस नवंबर दो हज़ार बीस। इसमें क्या हमने पिछली कार्यपत्रक में हमने पढ़ा है कि लेखक गुणाकर मूल्य ने अक्षरों के इतिहास के बारे में बताया है कि पुस्तकें अक्षरों से ही बनती हैं। पुराने ज़माने में लोग सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने की है। अब क्या है, इसके आगे हम पढ़ना शुरू करते हैं। ये हमने क्या है, इतना हमने पिछली कार्यपत्रक में हमने पढ़ा था, अब हम इसके आगे पढ़ना शुरू करते हैं कि हमारी यह धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है। दो तीन अरब साल तक इस धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल तक केवल जानवरों और वनस्पतियों का ही इस धरती पर राज्य रहा। मतलब पहले क्या है, कुछ भी नहीं था, फिर क्या है, जीव जंतु आए और फिर क्या है कि वनस्पति जीव जंतु आए, इस धरती पर राज्य रहा। आदमी ने इस धरती पर कोई पाँच साल पहले जन्म लिया। धीरे धीरे उसका विकास हुआ। कोई दस हजार साल पहले आदमी ने गांव को बसाना शुरू किया। वह खेती करने लगा, वह पत्थरों और औजारों का इस्तेमाल करने लगा। फिर उसने तांबे और कांसे के भी औजार बनाए। क्या है, धीरे धीरे क्या है, ये मानव की क्या है, ये विकास होता रहा। प्रगति ऐतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिए अपने भाव व्यक्त किए, जैसे पशु, पक्षियों आदि, आदिमों आदि के चित्र बनाए, जैसे आपको ये दिखाई दे रहा बना रहा है ये। इन चित्र संकेतों के बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए, जैसे एक छोटे वृत्त के चहु और किरणों की द्योतक रेखाएं खींचने पर वह सूर्य की चित्र बन जाता था। बाद में यही चित्र ताप या धूप का द्योतक बन गया। द्योतक माना होता है आपका सूचक। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तब जाकर काफी बाद मानव ने क्या है, अक्षरों की खोज की। मतलब यह है कि अक्षरों की खोज क्या है, कितने बहुत टाइम बाद क्या है हुई। हमारे इसमें जो हमारे वर्ड आए हैं, अस्तित्व, अस्तित्व का मतलब होता है मौजूदगी। प्रागैतिहासिक मानव होता है इतिहास में वर्णित काल के पहले का मानव जो होता है। चहु चारों ओर मतलब सराउंडिंग जिसको हम बोलते हैं। द्योतक आपका होता है सूचक और अनेक का मतलब आपका आपका होता है बहुत। हमने क्या है अब ये हमारे हमने इसको पढ़ लिया, अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं इस गद्यांश को। आपको चिंता करने की बच्चों कोई जरूरत नहीं, हमने क्या सारे क्वेश्चन आपके लिख के रखे हैं। एक एक करके हम क्वेश्चन को पढ़ते जाते हैं और उस क्वेश्चन को हम जो है समझ जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है हमारा कि अक्षरों के ज्ञान से पहले मनुष्य अपनी बात को दूर दराज के इलाकों तक पहुंचाने के लिए किन किन माध्यमों का सहारा लेता था। तो क्या है ये अक्षरों के ज्ञान से पूर्व मनुष्य अपनी बात को दूर दराज के इलाकों तक पहुँचाने के लिए चित्र संकेतों का सहारा लेता था। किसका? चित्र संकेतों का सहारा लेता था। ये बच्चे यहाँ से आप अपना क्वेश्चन लिख लें। दूसरा क्वेश्चन क्या है बेटा हमारा? कि पुराने ज़माने में लोग यह क्यों सोचते थे कि अक्षर और भाषा की जो खोज है वो ईश्वर ईश्वर ने की है? अपने मित्र या भाई बहन से बातचीत करके हमें क्या है, इसका आंसर हमें देना है। बेटा पहले आप खुद सोचिएगा कि ऐसा मानव क्यों समझता था, फिर आप जो है, जो आपने आंसर लिखा है वो आप देखना। तो इसका आंसर क्या है कि अक्षर और भाषा की खोज ईश्वर ने की थी। पुराने ज़माने के लोग ऐसा इसलिए सोचते, ये बेटा ते है, इसलिए सोचते थे क्योंकि वे अपने भावों को केवल चित्रों के माध्यम से ही व्यक्त करते थे, व्यक्त कर सकते थे, इसलिए ही वो क्या है, पुराने ज़माने के लोग इस चीज़ को क्या है वो सोचते थे। ठीक है बेटा। अब हमारा दूसरा तीसरा क्वेश्चन है कि सोच कर लें कि क्या होता अगर हमारे पास अक्षर ही ना होता, क्योंकि हमें जैसे अपने अपनी उसमें पढ़ा कि अक्षर ना होते तो क्या है, मानव का अस्तित्व ही ना होता, उसे पत, अब हम क्या क्वेश्चन आंसर देखते हैं इसका क्या है। देखो, अगर हमारे पास अक्षर ना होते तो आज हम इस इतिहास को ना जान पाते और यह भी ना जान पाते कि पिछले कुछ हजारों साल में मनुष्य किस प्रकार रहता था, क्या सोचता था, कौन कौन से राजा हुआ करते थे इत्यादि। तो अगर अक्षर ना होते तो हमको इतना सारा जो हमारा ज्ञान है हम ना प्राप्त कर किया होता, क्योंकि अक्षर ना होते तो हमारे क्या है, हमारे शब्द भी ना बनते, और जब हम शब्द ना बनते तो हमारी किताब कैसे लिखी जाती है, हम अपना इतिहास जो है वो हम कैसे पता है हमें, क्योंकि हमको आ, हमारे जो पूर्वजों ने लिख के लिखे गए हैं वो, इसलिए क्या हमें पता चला, इसलिए अक्षर हमारे लिए क्या है बहुत ज़रूरी है। अब हमारे अब, अब है हमारा फोर्थ क्वेश्चन कि कार्यपत्रक में आए संख्या शब्द जैसे पाँच एक आदि को पहचान कर लिखिए। इसका मतलब है इस क्वेश्चन का, ये बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का मतलब है कि आपके जो कार्यपत्रक है, जैसे मतलब आपका जो गद्यांश है, इसमें कौन कौन सी आपकी संख्या आई हुई है, तो कौन कौन सी संख्या आई हुई है, देखो कार्यपत्रक में निम्न संख्या का प्रयोग हुआ है, एक का, दो का, तीन का, पाँच का और दस का। इन संख्याओं का क्या है आपकी कार्यपत्रक में जो है इनका उपयोग हुआ है, प्रयोग हुआ है। अब हमारा पांचवा क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन कौन सा है हमारा कि एक से दस तक ऐसे कौन से संख्या शब्द हैं जो कार्यपत्रक में नहीं लिखे गए हैं, तो कौन कौन से हैं बेटा वो हमारा ये रहा, कार्यपत्रक में निम्न संख्या का प्रयोग नहीं हुआ है। सब पहले हमारा क्वेश्चन था कि कौन सी किन शब्दों का प्रयोग हुआ है, अब हमारा क्वेश्चन ये है कि किन का प्रयोग नहीं हुआ है, तो किन किन का नहीं हुआ है, चार का, छः का, सात का, आठ का और नौ का। इनका इन चुप संख्या का प्रयोग जो है हमारी कार्यपत्रक में नहीं हुआ।
ठीक है बच्चों तो ये बच्चों आपने यहाँ से देख के लिख लेना। तो बच्चों ये हमारी आज की आपकी सिक्स क्लास की हिंदी की बेटा worksheet है। अगर अच्छी लग रही हो तो बच्चे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा, इसमें कंजूसी मत दिखाइएगा। ठीक है बच्चों, क्योंकि इसका हमें तहे दिल से आ, मतलब इसका बहुत इंतज़ार रहता है। और बच्चे अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी जाके सब्सक्राइब कीजिए, यह आपकी तरफ से हमारी गुरुदक्षिणा होगी और यही हमारी हेल्प होगी। ठीक है बच्चों, अब हम मिलेंगे आगे की worksheet के साथ। हमेशा खुश रहिए, कोविड नाइन्टीन से बच के रहिए क्योंकि अब बहुत फैल रहा है। आप कहेंगे कैसे बच सकते हैं, आप मास्क का उपयोग करें, कहीं जाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और जब बाहर से आएँ तो अपने हाथों को सैनिटाइज़ करें और धोएं और इस तरीके से क्या है अवेयरनेस फैलाएं ताकि सब क्या है कोविड नाइन्टीन से बचें। ठीक है बच्चों, अब हम मिलते हैं आगे की worksheet के साथ। धन्यवाद आपका बहुत बहुत कि आप हमारी वीडियो देख रहे हैं और उसको सराह रहे हैं, इसके तहे दिल से शुक्रिया। मिलते हैं बच्चों आगे की worksheet के साथ। बाय बच्चों।